हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha, Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम होली के लिए घर पर ही बहुत ही अच्छी क्वालिटी की नमकीन बनाएँगे और होली में हम लोग हर बार इस तरीके से बहुत सारी नमकीन बनाते हैं, तो उसी की मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो आप लोग भी होली पर अगर नमकीन बनाने की सोच रहे हैं तो इस तरह से बड़ी ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी की। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नमकीन बनाने के लिए हमने यहाँ पर ली हुई है साबुत मसूर, जिसे हमने रात भर पानी में भिगो के रखा हुआ था। सुबह इसे पानी से निकाल दिया और किसी कॉटन के कपड़े में पंखे के नीचे इसे फैला दिया था। तो आधा एक घंटे के लिए इसे पंखे के नीचे फैलाना है, जब तक कि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख ना जाए। ये देखिए मसूर जो है वो अच्छे से भीग चुकी है। हमने इसमें सोडा वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया हुआ है, बट हमारी जो मसूर बनेगी वो एकदम खुश्क बनेगी। आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, वो मैं आपको वीडियो में शेयर करूँगी, यानी कि बताऊँगी, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। अब एक कढ़ाई में हमने तेल गरम होने के लिए रखा हुआ है। तेल को तेज़ आंच में अच्छे से धुआँ उठने तक आपको गर्म करना है। ऐसे आप इसमें एक दो दाने डाल के देखिए, ये तैर के तुरंत ही ऊपर आ जाने चाहिए और मसूर हल्की सी फट जानी चाहिए। तो जब तेल अच्छा गर्म हो तभी आपको इसमें एक कटोरी की जितनी मसूर डालनी है। एक बार में बहुत सारी मसूर नहीं डालनी है, नहीं तो वो अच्छे से भुन नहीं पाएगी। जब आप डालेंगे तो तेल बहुत ज़्यादा उछलेगा, तो सावधानी पूर्वक डालें और इसे थोड़ा सा किसी थाली से आधा मिनट के लिए कवर कर दें। थोड़ी देर में तेल शांत हो जाएगा और इसके बाद आप थाली हटा सकते हैं। जब सारी मसूर ऊपर तैर कर आ जाए तब आपको इसे निकालना है। सबसे अच्छी चीज़ है ये पता करने का मसूर अच्छे से भुनी है या नहीं। तो जब मसूर अच्छे से भुनेगी तो वो एकदम हल्की होकर के तेल में तैरने लगती है। तो अगर वो तेल में अच्छे से तैर रही है, यानी कि आपकी जो मसूर है वो एकदम खुश्क भुनेगी, बहुत अच्छी। तो इसी तरीके से हम सारी की मसूर, सारी ही मसूर भून के तैयार कर लेंगे। ये देखिए बस तेल में डालना है। थोड़ी देर के लिए आप इसे थाली से ऐसे अपने फेस के आगे कवर कर लेना है ताकि तेल के छींटे नहीं आए। जैसे ही मसूर अच्छे से भुन जाएगी तेल में तैरने लगेगी और आपको इसे ऐसे कलछी से दूसरे स्टेनर में ऐसे निकाल लेना है ताकि जो एक्स्ट्रा पानी, तेल है वो भी निकल जाएगा। ये देखिए इसी तरीके से आपको मसूर भूनना है तो आपकी जो मसूर है वो बहुत अच्छी बनेगी। ये देखिए कितनी खुश्क है, जब आप इसे हाथ से ऐसे दबाएंगे तो ईजिली मैश होगी। तो इसी तरीके से हमने यहाँ पर सारी ही मसूर भून के तैयार कर ली हुई है, आप देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पर हमने ये मक्के की कचरी ली हुई है जो कि आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। इसे भी आपको तेज़ आंच में ही, यानी कि अच्छे गरम तेल में ही फ्राई करना है। थोड़ी सी डालिए, हल्का सा सेक करेंगे, एक मिनट के अंदर ही अच्छे से भुन जाएगी और तुरंत ही आपको इसे निकाल लेना है। ये देखिए कितने अच्छे से फूल रही है।
तो नमकीन में ये देखने में भी काफ़ी अच्छी लगती है। तो इस तरह से हम निकाल के मसूर में ही उसी में सारी चीज़ें डालते जाएँगे। तो आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहें उसी हिसाब से आप ये सारी चीज़ें डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ। अब ये भूनने के बाद हम पोहा भून लेंगे। तो ये पोहा है, एक मुट्ठी पोहा आपको ऐसे छलने के ऊपर डालना है और थोड़ा सा सेक करेंगे तो ये एकदम अच्छे से फूल जाएगा। ये देखिए, इस तरीके से आपको आँच को आपको तेज़ ही रखना है, धीमा नहीं करना है। तेज़ आँच में ही हमें सारी चीज़ें फ्राई करनी है। इसी तरीके से हम सारा पोहा भी भून लेंगे। अब यहाँ पर ये लगभग एक किलो के जितने मूंगफली के दाने हैं, इसे भी हम ऐसे तेल में डाल देंगे और भून लेंगे। आप चाहें तो इसे दो बैचेज में भी भून सकते हैं, मैंने एक ही बार में डाल दिया हुआ है। बस दो मिनट में ही ये जो दाने हैं अच्छे से भुन जाएँगे, हल्के से ऊपर से फट जाएँगे। तो आपको समझना है कि अच्छे से भुन चुकी हैं और इनका कलर भी हल्का सा डार्क हो जाएगा। ध्यान रखिए, दानों को अगर ज़्यादा भून दिया तो इनमें कड़वाहट आ जाएगी, इसलिए इन्हें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। ये देखिए दाने भी भुन गए हैं, इसे भी हम इसी में निकाल लेंगे। अगर आप तेल कम करना चाहते हैं तो टिश्यू पेपर में निकाल सकते हैं। अब एक बेस मतलब एक परात में मैंने बेसन लिया हुआ है, उसमें हम थोड़ा सा नमक और हल्दी डालेंगे, मिक्स कर देंगे। इसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके डो को बहुत ज़्यादा गूंथने की ज़रूरत नहीं है या डो को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है, बस इवनली ऐसे ही चम्मच से मिक्स कर लेना है। ये देखिए हाथ से ऐसे मिला लीजिए। यहाँ पर मैंने तेल वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया हुआ है। अगर आप मोटे सेव बना रहे हैं तो आपको इसमें थोड़ा सा तेल डालना पड़ेगा, बट मैं ये एकदम महीन सेव बनाती हूँ नमकीन के लिए, इसलिए हम इसमें तेल नहीं डालते हैं। देखिए इसे हम क्या करेंगे कि जो किचन प्रेस मशीन आती है जिससे हम सेव वगैरह बनाते हैं, उसमें अच्छे से भर लेना है। और आप देख सकते हैं इसका जो पेस्ट है वो मैंने कितना थिक तैयार किया हुआ है। तो अच्छे से इसे सेट कर लीजिए और तेज़ गरम तेल में ही हम इसे ऐसे डाल देंगे। तो आपको ऐसे घुमाते हुए एक बार में तेल में जितना आ जाए उतना ही ये डालना है। ये देखिए अच्छे से डाल दीजिए। एक मिनट तक इसे बिल्कुल भी टच मत कीजिए, ऐसे ही फ्राई होने दीजिए। एक मिनट बाद आप इसे पलट दीजिए और आपके जो सेव हैं वो बन के तैयार हो जाएँगे। बहुत ज़्यादा डार्क कलर होने तक इन्हें फ्राई नहीं करना है, क्योंकि जैसे ये हल्के से ठंडे हो जाएँगे एकदम क्रिस्प हो जाएँगे। तो इसी तरीके से हम सारे ही सेव बना के तैयार कर लेंगे। और ये जो मशीन है ये बहुत यूजफुल है, इससे सेव बनाना बहुत ही आसान है।
तो ये हमारे सेव भी बन के तैयार हैं। सारी चीज़ें हमने भून ली हुई हैं। आप अगर बूंदी इसमें डालना चाहते हैं तो बूंदी बना के भी डाल सकते हैं। अब ये जो सेव वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं उनको हम क्या करेंगे कि सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो 15-20 मिनट के लिए मैंने इसे थोड़ा ठंडा होने दिया था सारी चीज़ों को। इसके बाद हम सेव को ऐसे हल्का हल्का सा तोड़ देंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं तोड़ना है और बहुत ज़्यादा बड़े टुकड़े भी नहीं रखना है। ये देखिए, ऐसे हल्के हाथों से आपको सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। पोहा या मक्का कचरी, जो भी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा करना चाहें तो कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। सेव ज़्यादा करना चाहें तो सेव ज़्यादा। मैंने इसमें मसूर की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखी हुई है। ये देखिए, इस तरह से हमने इसे अच्छे से मिला लिया हुआ है। अब अब हम इसके लिए एक स्पेशल मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने एक मिक्सर जार में एक टेबल स्पून काली मिर्च के दाने, तीन से चार लौंग, वन टेबल स्पून सौंफ, आधा छोटी चम्मच हींग डाली हुई है, एक चम्मच आमचूर का पाउडर, एक चम्मच सोंठ पाउडर यानी ड्राई जिंजर पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाला हुआ है, एक टेबल स्पून की जितना काला नमक, एक टेबल स्पून सफ़ेद नमक, एक चम्मच जीरा और एक चम्मच मैंने ये तीखी वाली लाल मिर्ची पाउडर डाला हुआ है। यहाँ पर जलजीरा पाउडर डालेंगे, इससे इसमें बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर लगभग टू टेबल स्पून के जितना मैंने जलजीरा पाउडर डाला हुआ है, यानी कि जो पानी पूरी मसाला होता है वो डाला है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और ये जो मसाला है बन के बिल्कुल तैयार है। नमकीन में ये मसाला आपकी जान डाल देगा, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। तो ये मसाला जो है हम इसमें डाल करके मिक्स करेंगे। तो अभी मैंने इसमें आधा मसाला डाला हुआ है। आधा मसाला डालने के बाद हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे पहले। ये देखिए, हल्के हाथों से मिक्स करना है आपको और एक बार में हम पूरा मसाला नहीं डालेंगे। फिर आप इसे चेक कर लीजिए, अगर आपको लगता है कि मसाला कम है तो बचा हुआ मसाला भी डाल दीजिए। अगर लगता है कि मसाला एकदम परफेक्ट है तो आप पूरा मसाला मत डालिएगा। ये देखिए, इसे हम दोबारा जो मसाला बचा था वो भी मैंने इसमें डाल दिया हुआ है, अच्छे से मिला लेंगे। मैंने नमकीन के हिसाब से उतना ही मसाला बनाया था जितनी की इसके लिए ज़रूरत थी। तो ये हमारी जो नमकीन है, मिक्स नमकीन घर की बनी हुई बन के तैयार है, बहुत ही टेस्टी बनती है। आप ही इसे होली में ज़रूर बनाएं और महीनों तक इसे एंजॉय किया जा सकता है चाय के साथ। तो इस तरह से ये नमकीन बना करके ऐसे किसी एयर टाइट कंटेनर में भर करके हम लोग रख लेते हैं और इसे काफ़ी दिनों तक खाया जा सकता है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है और घर की बनी हुई नमकीन है, बहुत ही टेस्टी होती है। I hope कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।